sujit kumar Bhojpuri और हिंदी फिल्मों के प्रसिद्ध अभिनेता थे। हिंदी की अधिकांश फिल्मों में उन्होंने खलनायक का चरित्र निभाया था। अभिनेता sujit kumar Bhojpuri फिल्मों के पहले सुपरस्टार थे। सत्तर और अस्सी के दशक में भोजपुरी फिल्मों की नैया डूबने वाली थी। उस वक्त भोजपुरी फिल्मों में sujit kumar ने संजीवनी फूंकने का काम किया। sujit kumar का जन्म 7 फरवरी 1934 को बनारस में हुआ था। किसान परिवार से ताल्लुक रखने वाले sujit kumar ने शायद कभी सोचा भी नहीं था कि वो भोजपुरी सिनेमा के बेजोड़ अभिनेता बन जाएंगे। अपने समय के प्रसिद्ध अभिनेता राजेश खन्ना के साथ उन्होंने काफ़ी फिल्मों में सहायक अभिनेता की भूमिका निभाई थी। sujit kumar के परिवार में एक पुत्र और एक पुत्री हैं। यदि sujit kumar के फिल्मी करियर के शुरुआती दौर की बात की जाए तो sujeet को फिल्मों में जाने की कोई दिलचस्पी नहीं थी। बात उस वक्त की है जब sujeet लॉ की पढ़ाई कर रहे थे और उन्होंने एक नाटक में हिस्सा लिया था। सौभाग्य की बात ये रही कि उस नाटक प्रतियोगिता में जज फणी मजूमदार साहब थे, जो कि जाने माने निर्माता रहे हैं। फनी जी ने उन्हें नाटक का श्रेष्ठ अभिनेता करार दिया और कहा कि तुम फिल्मों में कोशिश क्यों नहीं करते। इस एक वाक्य ने sujit kumar का रुझान फिल्मों की तरफ कर दिया। पहली फिल्म दूर गगन की छांव में किशोर kumar ने sujeet को अवसर दिया, लेकिन सफलता पाने के लिए sujit kumar को आराधना का इंतजार करना पड़ा। sujit kumar राजेश खन्ना के ऑन स्क्रीन साथी थे। हाथी मेरे साथी, अमर प्रेम, महबूबा, रोटी जैसी फिल्मों में दोनों के साथ को खूब सराहाया गया। राजेश खन्ना के अलावा sujit kumar अमिताभ बच्चन और धर्मेंद्र जैसी चोटी के अभिनेताओं के साथ भी अनेक बार नजर आए। अमिताभ की द ग्रेट गैम्बलर, अदालत एवं धर्मेंद्र की जुगनू, धर्मवीर, चरस, ड्रीम गर्ल और आंखें जैसी फिल्मों में उन्हें काफ़ी पसंद किया गया। हिंदी फिल्मों में भले ही sujit kumar जम चुके थे, लेकिन उनकी आत्मा तो भोजपुरी में बसती थी। अपनी भाषा और संस्कृति के प्रति अपने उत्तरदायित्व को पूरा करने के लिए उन्होंने भोजपुरी फिल्मों का भी रुख किया। भोजपुरी की पहली फिल्म गंगा मैया तोहे पियरी चढ़ाइबो में अभिनेत्री कुमकुम की जिद की वजह से उनकी जगह असीम kumar को हीरो बनाया गया था, लेकिन sujit kumar ने इसे प्रतिष्ठा का प्रश्न नहीं बनाया और भोजपुरी की फिल्मी धारा को मजबूती देने में लगे रहे। 1977 में भोजपुरी की पहली रंगीन फिल्म दंगल के वो हीरो थे। फिल्म दंगल ने भोजपुरी सिनेमा की डूबती हुई कश्ती का बेड़ा पार लगाया।
फिल्म की बॉक्स ऑफिस पर सफलता ने भोजपुरी को नया जीवन दिया। sujit kumar के अभिनय का जलवा भोजपुरी फिल्मों में कुछ इस कदर बिखरा कि उन्हें भोजपुरी फिल्मों का पहला सुपरस्टार ही कहा जाने लगा। उनकी फिल्में भारत में ही नहीं बल्कि मॉरिशस, गुयाना, फिजी, सूरीनाम आदि देशों में भी काफ़ी लोकप्रिय रहीं। दंगल के बाद उन्होंने लोहा सिंह, पान खाए सैया हमार, Ganga Kahe Pukar Ke और सजनवा बैरी बहिले हमार जैसे दर्जनों कामयाब फिल्मों में काम किया। उन्नीस सौ तिरासी में उन्होंने पान खाए सैया हमार का निर्माण और निर्देशन किया, जिसमें अमिताभ बच्चन और रेखा की जोड़ी मेहमान कलाकार की भूमिका में थी। इस तरह भोजपुरी फिल्मों में स्टार संस्कृति लाने का श्रेय भी उन्हें ही जाता है। नब्बे के दशक तक आते आते भोजपुरी सिनेमा भेड़ चाल का शिकार हो चुका था। हताश होकर sujit kumar ने इस तरह की फिल्मों से किनारा कर लिया। sujit kumar ने लागी नहीं छूटे राम, विदेशिया, दंगल, Ganga Kahe Pukar Ke, गंगा जैसन भौजी हमार, सजनवा बैरी भैले हमार, हमार भौजी, माई के लाल, संपूर्ण तीर्थ यात्रा जैसी कई चर्चित एवं लोकप्रिय भोजपुरी फिल्मों में काम किया। हिंदी फिल्मों में sujit kumar का जिक्र आते ही लोगों के मन में आराधना का बेहद लोकप्रिय गीत मेरे सपनों की रानी का दृश्य याद आ जाता है। उस गाने में राजेश खन्ना ट्रेन में बैठी शर्मिला टैगोर को लुभाने के लिए कार में बैठे गाना गाते हैं और उस कार को sujit kumar चला रहे होते हैं। बतौर चरित्र अभिनेता sujit kumar हिंदी फिल्मों में भी काफ़ी सफल रहे और राजेश खन्ना की कई फिल्मों में उन्होंने बेहतरीन अभिनय किया। राजेश खन्ना की फिल्म आराधना में उनके अभिनय को आज भी लोग याद करते हैं। इस फिल्म में उन्होंने नायक के मित्र की भूमिका निभाई थी। विदेशिया से शुरू सफर के बाद उन्होंने कोहरा, आंख, आराधना, इत्तफाक, मन की आंख, आन मिलो सजना, हाथी मेरे साथी, अमर प्रेम, शरारत जैसी फिल्मों में काम किया। इसके बाद के दौर में उन्होंने रोटी, धर्मवीर, देश परदेश, द ग्रेट गैम्बलर, राम बलराम, इंसाफ का तराजू, आखिर क्यों आदि फिल्मों में काम किया। sujit kumar को फिल्मी जगत में यारों का यार कहा जाता था। जितेंद्र, राकेश रोशन, रणधीर कपूर, राजेश खन्ना और सावन kumar टॉक जैसे हस्तियों से उनके बड़े करीबी संबंध थे, लेकिन इन संबंधों को उन्होंने कभी भी अपने लिए सीढ़ी नहीं बनाया। बतौर अभिनेता sujit kumar को उपलब्धि जो भी रही हो, लेकिन भोजपुरी फिल्मों को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पहुंचाने में उनके योगदान की जितनी सराहना की जाए उतनी कम है।
भोजपुरी सिनेमा के पहले सुपरस्टार sujit kumar ने कई फिल्मों के निर्माता के तौर पर भी काम किया, जिसमें खेल, चैंपियन और एतबार जैसे फिल्मों के नाम शामिल है। sujit kumar की मृत्यु 5 फरवरी 2010 को मुंबई में हुई। उनकी आयु 75 वर्ष की थी। वो काफ़ी लंबे समय से कैंसर से जूझ रहे थे।